Hello my YouTube family, hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं आप लोगों का सिकंदर सलमानी लेके आया आप लोगों के लिए फिर से एक और advance creative hair styling on real hair. तो दोस्तों आज की जो स्टाइलिंग है ये भी मैं बहुत डिटेल में ब्रीफ करने वाला हूँ, तो दोस्तों वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा देना सो that जितनी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचती रहे। लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट में बताइएगा ये स्टाइलिंग आपको कैसे लगी और आप लोग इसे प्रैक्टिस करके हमारे जितने भी नीचे सोशल हैंडल दिख रहे हैं वहां जरूर भेजिएगा। तो चलो दोस्तों आज की ये अमेजिंग हेयर स्टाइलिंग शुरू करते हैं।
दोस्तों बालों को जल्दी से मैंने टेक्सचराइज कर लिया, आइनिंग कर्ल्स भी नीचे की तरफ कर लिए हैं जल्दी से। और अब आप सेक्शनिंग देख लीजिए, सेक्शनिंग बहुत सिंपल है, वही ईयर टू ईयर ऊपर मैंने पफ वाला सेक्शन अलग किया है और उसके साथ मैंने ये एक सेक्शन एक्स्ट्रा अलग किया है। सबसे पहले मैंने नीचे की तरफ एक बालों को छोड़ा है और जो मैंने बाल छोड़े हैं वो हॉरिजॉन्टली छोड़े हैं, तो आप भी ऐसी हॉरिजॉन्टली छोड़ के टॉप की लेयर से आपने बैक कॉमिंग करनी है। इससे हम बेस बना रहे हैं और इसके ऊपर हम डोनट भी लगाएंगे। मगर उससे पहले आप देख सकते हो जो क्लाइंट हैं हमारे, उनके जो बाल हैं वो एक्सटेंशंस हैं, यानी कि बालों में जो रियल एक्सटेंशंस हम लगवाते हैं, आप रूट्स पे देख सकते हो वो लगी है और मैं उसके ऊपर ये स्टाइलिंग कर रहा हूँ क्योंकि क्लाइंट को फंक्शंस के लिए अपनी एक्सटेंशंस कराई है उन्होंने और कलर भी कराया है। दोस्तों कलर बालों पे मैं ये स्टाइलिंग करके दिखा रहा हूँ, बट कलर वालों पे स्टाइलिंग करना अपने आप में एक बहुत बड़ी आर्ट है, क्योंकि कलर वालों के ऊपर जब भी आप स्टाइलिंग करते हो उसमें क्या दिक्कत आती है कि आपको नीटनेस का बहुत अच्छे से ध्यान रखना होता है। मैंने फटाफट से डोनट का डोनट लगा लिया है ऊपर और एक ही लेयर को बैक कॉमिंग किया है और अब मैं साइड से एक एक लेयर ले रहा हूँ और इस डोनट को ढकने वाला हूँ, यानी इसको ढकना है, हमने पूरी तरीके से छुपाना है। और आप देख सकते हो मैं बड़े वाले बॉब पिन से पतली पतली लेयर को हाथों से उंगलियों से ट्विस्ट करते हुए ऊपर की तरफ हल्का सा थ्री डी उठाते हुए स्प्रे से लॉक करते हुए और इसको मैं पिन अप कर रहा हूँ। पिन अप आप देख सकते हो मैं किस तरीके से सिक्योर अच्छे से नीचे की तरफ ले जाके हाइडली पिन अप कर रहा हूँ। ये हाइडली पिन अप करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि जितनी भी आप पिन यूज़ करो स्टाइलिंग में कोई दिक्कत नहीं है, बस आपके पिन नज़र नहीं आने चाहिए। जिसके स्टाइलिंग में पिन बहुत नज़र आते हैं मतलब उनको अभी और भी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। तो कोशिश करो कि आप पिन ऐसे लगाओ कि आपके नज़र ना आए, ऐसा जादू करो कि दिखे ना कैसे हुआ है। ये एक एक लेयर मैंने अब फटाफट से इसमें स्ट्रेच कर लिया। आप देख सकते हो मैं साइडों से एक एक लेयर ले रहा हूँ अभी, यानी मैं सिर्फ पीछे वाले बालों पे वर्क कर रहा हूँ और मैं बहुत क्लोज आपको दिखा रहा हूँ सो that आप हर वो टेक्निक समझ सकें जो इस तरीके की स्टाइलिंग के अंदर लोग करते हैं। और बहुत से लोग इसको मरमेड हेयर स्टाइलिंग भी बोलते हैं, तो आप इसे अच्छे से देखिएगा। पहले हम इसे नीचे से इस तरीके की स्टाइलिंग जब भी आप करो तो ये एक मेरी तरफ से आप लोगों के लिए टिप है कि आप लोग इसको हमेशा नीचे से शुरू करें, क्योंकि नीचे से अगर आप फिलिंग अच्छी कर दोगे तो आपको ऊपर ज़्यादा बाल मिलते हैं क्रिएटिविटी करने के लिए। आप जो भी बाल मैं लॉक कर रहा हूँ उसकी जितनी भी लेंथ बच रही है वो मैं उस तरीके से प्ले कर रहा हूँ। आप देख सकते हो सिर्फ एंड्स एंड्स बच रहे हैं, मैं उनको इस तरीके से प्ले कर रहा हूँ। ये मिडल एरिया को ढक देगा, साइड से तो मैं ढक ही रहा हूँ, तो पूरा का पूरा डोनट हम ढकते हुए चल रहे हैं। ये एक और लेयर ली मैंने, जैसे कि मैं यहाँ से ले रहा हूँ ऐसे ही मैं अदर साइड से ले रहा हूँ। आप देख सकते हो सेम पैटर्न में दोनों साइड फॉलो कर रहा हूँ, इसलिए मैं एक तरफ आपको अच्छे से दिखा रहा हूँ ताकि आप अच्छे से लर्न कर सकें और इस ऐसी ब्यूटीफुल हेयर स्टाइलिंग को आप सीख सकें।
अब जो मैंने एक सेक्शन अपने पफ वाले सेक्शन के साथ लॉक किया था, मैंने उसको अलग लॉक कर लिया है, यानी डोनट के ऊपर लॉक किया और यहाँ मैं बॉब पिन से भी लॉक कर रहा हूँ और जूड़ा पिन से भी लॉक कर रहा हूँ। और अब मैं यहाँ पे बनाऊँगा फ्लावर की स्टार्टिंग, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, वो एक ऐसी चीज़ है जिसको जहाँ पे भी आप करोगे वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। मगर यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, प्योर फ्लावर बनाने वाले हैं पूरा, और इतने से बालों से हम बनाएंगे। पहले हम मिड का फ्लावर की स्टार्टिंग बनाएंगे और उसके साथ हम इसके साथ पेटल्स भी प्ले करेंगे। एक एक टिप आप अच्छे से समझिएगा। देखें मैं कितनी पास से आपको दिखा रहा हूँ। ये जो टेक्निक है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इसे इसी तरीके से प्ले करें। बहुत से लोगों की चाह है ये इस तरीके की स्टाइलिंग करने की, तो मेरे को था कि मैं आपको बिल्कुल क्लोज एकदम कैमरा ले जाके दिखाऊंगा कि मैं कैसे अपनी फिंगर मोल्ड कर रहा हूँ, कैसे मैं बालों को ग्रिप कर रहा हूँ, कैसे मैं बालों को अपने स्ट्रेच कर रहा हूँ, कैसे कंट्रोल कर रहा हूँ। आप देख सकते हो टेक्सचराइजिंग का कितना बड़ा रोल होता है। आप देखें मैंने बालों को क्रिम्प किया हुआ है और बालों को हल्का हल्का सा कर्ल्स किया हुआ है, बस उसके साथ मैंने स्टाइलिंग करी है। आप चाहो तो थोड़ी बहुत बालों में हल्की फुल्की वैक्स लगा दो, जिससे बालों के अंदर जितना भी ब्रेकेज है वो भी कंट्रोल रहे। बट दोस्तों कलर वालों में स्टाइलिंग करना इसलिए डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि जो ब्रेकेज है वो बिल्कुल अलग से दिखने लगती है, तो उस पर आप स्प्रे से कैसे प्ले करोगे, उसे कैसे कंट्रोल करोगे, ये बहुत बड़ी बात होती है। तो इसीलिए यहाँ पे सफाई और भी ज़्यादा चाहिए होती है, यानी कि ब्लैक हेयर पे हम स्टाइलिंग करते हैं उसमें थोड़ा बहुत रफ स्टाइलिंग चल जाती है, मगर अगर कलर वालों में आप कर रहे हो तो इधर और भी ज़्यादा नीटनेस और सफाई की आपको ज़रूरत पड़ती है। अब मैं यहाँ बना रहा हूँ पेटल्स। आप देखें मैं कितनी क्लोज आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे हम बालों के जो भी हमने फ्लावर की स्टार्टिंग बनाई है उसके इर्द गिर्द पेटल्स कैसे बनाते हैं। हमेशा आप एक चीज़ ध्यान रखिए, पेटल्स के दौरान पतली लेयर लें, क्योंकि पतली लेयर को स्प्रे कहीं पे भी होल्ड कर देता है, लॉक कर देता है। और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया हुआ है कि जब भी आप इस तरीके की स्टाइलिंग करते हैं जिसमें आपको प्रोडक्ट से बहुत ज़्यादा कंट्रोल चाहिए, तो पतले से पतले बाल उठाओ जिसको आप ईजिली कंट्रोल कर सको प्रोडक्ट के साथ। अब मैंने एक पेटल्स बना दिया है, ऐसे ही मैं एक और पेटल्स बनाऊंगा। और आपने सर्कल पैटर्न में, यानी कि अब इधर बनाया इसके साइड्स में, फिर ऑपोजिट, यानी चार पत्तियां मैं बनाने वाला हूँ। चार पत्तियों के बाद ये आराम से पेटल्स पूरा पूरा फ्लावर कंप्लीट हो जाएगा और ये बहुत अच्छा लगेगा। इस पेटल्स को आप स्ट्रेच करते टाइम ध्यान रहे फटे ना बीच में से, और इसके अंदर जो भी आप स्प्रे यूज़ कर रहे हो वो बहुत ही लिमिटेड तरीके से यूज़ करना है। बालों को बिल्कुल भी वेट वेट फील नहीं देना है, दूर से लगाना है, डिस्टेंस से लगाना है। जैसे कि मैंने आपको स्प्रे का यूज़ डिटेल में बताया हुआ है, तो आपको इस तरीके से ही स्प्रे प्ले करना है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मैंने आपको सिखाया हुआ है, बताया हुआ है। एक एक लेयर देख रहा हूँ, मैंने सिर्फ एक छोटी सी लेयर से पूरा फ्लावर बना दिया और छोटी सी लेयर से ही पूरी पूरी की पूरी पेटल्स बना दी और नीचे की तरफ ढक भी दिया। बहुत सी बारी हमें ऐसा लगता है कि क्लाइंट के बालों सर पे तो बाल ही नहीं है, कैसे बनाएंगे, तो आप देख सकते हो पतली पतली लेयर से भी आप ऐसे क्रिएटिविटी कर सकते हो और कम से कम बालों में भी आप बहुत अच्छी क्रिएटिविटी कर सकते हो। तो आप बालों पे अगर आप प्ले कर रहे हो तो इस तरीके से पतले पतले लेयर में काम करेंगे तो आपकी लुक और भी अमेजिंग आएगी। तो मेरा फ्लावर पूरा तरीके से रेडी है, आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, नीचे से कवर होता हुआ आया। अब बारी हमारे पफ की, आपको मैं पफ भी डिटेल में दिखा रहा हूँ रियल हेयर पे कैसे बनाते हैं। वैसे तो मैंने बहुत वीडियोज़ में बताया हुआ है, बट आप फिर से एक बार सीख लीजिए, क्योंकि जितना जितना आप देखेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे।
तो आप पफ कैसे बना रहे हैं देखें, पतली पतली लेयर पे मैंने रूट्स में बैक कॉमिंग करी है और अब एक और लेयर पे मैं बैक कॉमिंग कर रहा हूँ। टोटल मैं थ्री या फोर लेयर पे बैक कॉमिंग करूँगा और इसको अच्छे से ढक के, और इसमें भी मैं थ्री डी बनाऊँगा। थ्री डी भी आप देखिएगा मैं कैसे बना रहा हूँ। और कलर वालों में थ्री डी या कुछ भी आप करो वो और भी अच्छे से इनहेंस होके दिखता है, बट वही है सफाई और भी ज़्यादा चाहिए होती है। रूट्स में बैक कॉमिंग करने से लेंथ हमेशा साफ़ सुथरी रहती है और क्लीन लुक आता है एकदम। पफ के ऊपर ऐसा लगता है कि स्प्रे लगा के हमने पफ को रेडी किया है। अब ये मेरी लास्ट लेयर है, इसको भी मैं रूट्स में बैक कॉमिंग कर रहा हूँ। रूट्स में बैक कॉमिंग करके इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगा, पूरे बालों के साथ मर्ज करके एक साथ लॉक करूँगा। एक साथ लॉक करने के बाद इसमें बड़े वाले जूड़ा पिन के साथ लॉक करने के बाद भी आप देख सकते हो कितनी ब्रेकेज है। अब मैं इसको स्प्रे से कैसे नीट कर रहा हूँ वो भी आप देखिए, देखिएगा अच्छे से। दोस्तों बहुत अच्छे से जूम करके बिल्कुल लेयर्स और बालों के क्लोज में आपको दिखा रहा हूँ कि आपने देखो किस तरीके से सफाई का ध्यान रखना है। और एक अनटाइडी चीज़ और रफ़ चीज़ एकदम स्प्रे लगाते ही उसको नीट करते ही बहुत सुंदर लगने लगती है। आप देखते ही देखते ये पूरा का पूरा पफ बहुत सुंदर लगने लगेगा और बहुत आसानी से मैं पूरा पफ बना दूंगा। और जो पफ के बचे हुए बाल हैं उनसे भी, भी हम फ्लावर बनाने वाले हैं। मतलब यहाँ पे मैं एक और फ्लावर प्ले करूँगा पफ वाले बालों से। उसके बाद साइड से जो बाल लूँगा उनसे भी मैं फ्लावर की जो स्टार्टिंग है वो प्ले करूँगा। यानी कि फुल्ली क्रिएटिव हेयर स्टाइलिंग है। मैं चाहता हूँ दोस्तों आप इसे ज़रूर बनाएं और अपने क्लाइंट को दें। क्लाइंट बहुत पसंद करती हैं ऐसी स्टाइलिंग्स को और आप उन्हें जब बताएंगे इस तरह की स्टाइलिंग इनमें है तो क्लाइंट्स आपसे ज़रूर कराएंगे और आपका कॉन्फिडेंट भी बढ़ेगा। ये मैंने जूड़ा पिन से टाइटली लॉक कर दिया है। अब लोग, हम लोग यहाँ पे प्ले करेंगे फ्लावर बनाना। अब एक और चीज़ का आपने ध्यान रखना है, क्लाइंट का फेस का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना है और फॉरहेड का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। आप पीछे कुछ भी करो, जब भी आप फ्रंट में काम करते हो तो ध्यान रहे मेकअप और फॉरहेड के हिसाब से आपने पूरी स्टाइलिंग को एंड करना है, यानी फ्रंट के साथ। और फ्रंट जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया, कुछ भी प्ले कर सकते हो आप लोग, आपको आपके ऊपर है कि आप कौन सा फ्रंट अपनी स्टाइलिंग के संग ऐड ऑन करना चाहते हो। इनका जो फॉरहेड है बेसिकली मीडियम फॉरहेड है, ना ज़्यादा बड़ा है ना ज़्यादा छोटा है, तो इसमें आप कुछ भी प्ले कर सकते हो। मैं सिर्फ सिंगल ट्विस्टिंग प्ले करूँगा। सिंगल ट्विस्टिंग के बाद उसके अंदर आपको ग्रिप भी करके दिखाऊंगा। ग्रिप टेक्निक जो है हमारी वो भी हम उसमें करेंगे और फ्रंट में फ्लिक भी देंगे हल्का सा। तो मैंने साइड्स को भी अच्छे से लॉक कर लिया है और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं साइड्स के अंदर भी सिंगल फ्लावर वाली टेक्निक फॉलो करने वाला हूँ। अब आप ये देखेंगे यहाँ मैंने अच्छे से इसको लॉक कर लिया है। इसको स्प्रे से हम करेंगे हार्ड। हार्ड का मतलब ये कि इतना स्प्रे लगाओ कि बिल्कुल पेपर की तरह हार्ड हो जाए, और इसी तरीके से होता है। स्प्रे करो फिंगर से, इसे अच्छे से मसाज करो, फिर स्प्रे करो फिंगर से अच्छे से मसाज करो और एकदम ये हार्ड हो जाते हैं बाल। उसके बाद आप इसे सिल्वर पिन से लॉक कर दें। यहाँ पे पूरी स्टाइलिंग के अंदर जो मैंने यूज़ किए है सिल्वर पिन, चॉपस्टिक थोड़ी बहुत यूज़ करी है, साथ में मैंने बड़े वाले जूड़ा पिन यूज़ किए हैं, उसके साथ मैंने यहाँ पे जो यूज़ किए हैं वो यूज़ किए हैं बॉब पिन।
तो आप देख सकते हैं मैंने साइड में फिर से फ्लावर की स्टार्टिंग बना दी है और आप लोग देख सकते हो कि मेरे को बिल्कुल भी बालों से डर नहीं लग रहा है, टेंशन नहीं है। जैसा मैं डमी के बालों पे प्ले करता हूँ वैसा ही मैं रियल हेयर पे प्ले कर रहा हूँ। तो जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि बाल कौन से हैं, प्लास्टिक के हैं या रियल हेयर हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि आपको टेक्निक आती है क्या। अगर आप टेक्निक अच्छे से सीख जाते हो तो आप किसी भी तरीके के बालों में कुछ भी बना सकते हो। तो ये मेरी फ्लावर की स्टार्टिंग रेडी हो गई। अब मैं बनाऊँगा मिडिल वाला फ्लावर। इसमें भी सेम वही, हम पहले फ्लावर की स्टार्टिंग बनाएंगे, फिर जैसे कि हमने नीचे की तरफ पेटल्स बनाए थे वैसे ही हम पेटल्स बनाएंगे। आप लोग देख सकते हो दोस्तों कितना टाइट वर्क हो रहा है, कितना मजबूती से काम हो रहा है। इत, इतनी मजबूत ये स्टाइलिंग है, अगर ये गिरेंगे भी तब भी ये बालों की स्टाइलिंग नहीं खुलने वाली। तो ये सेंसिटिव नहीं होती। बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि इस तरीके की स्टाइलिंग ये बहुत सेंसिटिव होती हैं, इनको बनाना नहीं चाहिए, ये खुल जाती हैं। बट आप इसे बनाएं और जैसे मैंने बनाया वैसे ही बनाएं, पिन जैसे मैंने लगाए वैसे लगाएं, और फिर उसके बाद आप जिन पे भी बनाएंगे उनको गिरा भी दोगे तब भी वो स्टाइलिंग नहीं खुलेगी, ये मेरा प्रॉमिस है। तो ये प्रोडक्ट का प्ले है, ये पिनिंग का प्ले है, जिससे ये हमारी स्टाइलिंग बहुत मजबूत होती है। तो इसी तरीके से आप पूरी जितनी भी अब तक आने वाली स्टाइलिंग सीखने वाले हो या जितनी मैं करता हूँ ऐसे ही करोगे तो आपकी स्टाइलिंग के अंदर लास्टिंग बहुत अच्छी आएगी और वो कभी भी नहीं खुलेगी। बस ध्यान रहे प्रोडक्ट अच्छे से प्ले करें आप। और यहाँ पे जो स्प्रे मैं लगा रहा हूँ वो सिक्स लेवल होल्ड है। तो जैसे कि मैंने बताया था कि वो बहुत अच्छे से लॉक कर देता है, वही हमारा टाफ्ट का, तो बहुत अच्छे से लॉक भी कर देता है और कंट्रोल भी उसका बहुत अच्छा है, यानी कि वो बालों को बार बार गिरने नहीं देता और मॉइस्चर से ख़राब नहीं होने देता। तो ये हमारा फ्लावर की स्टार्टिंग होगी। देखें आप कितना ब्यूटीफुल लग रहा है फ्लावर की स्टार्टिंग। फिर हमने एक और लेयर ले ली है, इस लेयर को भी हम अच्छे से कोम करेंगे और जैसे कि मैंने नीचे बनाया था सेम वही प्रोसेस यहाँ फॉलो करने वाले हैं। और आप देख सकते हो पफ के लिए मैंने बिल्कुल थोड़े से बाल लिए थे और उससे ही मैंने यहाँ पे फिर से एक और फ्लावर प्ले कर दिया। तो मेरे को जितने ज़्यादा बाल ज़्यादा होते हैं उतने ही ज़्यादा आपको बालों को मैनेज करने में दिक्कत होती है। तो सेक्शनिंग क्या हेल्प करती है आपको, बालों को डिवाइड कर देती है, जितने बाल आपको चाहिए उतने रखो, बाकियों को आप किसी और टेक्निक में डाल दो या उन्हें पैक कर दो। 99% हेयर्स जो हैं इस क्लाइंट के मैंने नीचे की तरफ होल्ड कर दिए हैं, यानी कि नीचे की तरफ जो मैंने आपको सिखाया है उसमें मैंने यूटिलाइज़ करें। बाकी मैं जो ये क्रिएटिविटी कर रहा हूँ ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू टेन परसेंट लोग बालों से ही कर रहा हूँ, क्योंकि जितने कम बालों में आप क्रिएटिविटीज़ करते हो उतनी ज़्यादा लास्ट करती है, क्योंकि वो थिन होता है तो प्रोडक्ट अच्छे से पेनिट्रेट होता है, पिन भी बहुत अच्छे से उसे पकड़ लेता है क्योंकि वो खुलता नहीं है, उसमें वेट ही नहीं होता तो वो निकल के कहीं जाता ही नहीं है। तो इस तरीके से आप इसे बनाएं और सीरियसली गाइस आपके क्लाइंट आपको बहुत शुक्रिया करेगा और बहुत खुश होके जाएगा और आपको खुद को बहुत अच्छा लगेगा कि आपने कुछ अलग और क्रिएटिव वर्क किया। तो ज़रूर इसे करके हमारे सोशल हैंडल पे भेजना, हमें बहुत अच्छा लगेगा। ये एक और लेयर ले ली मैंने, यहाँ भी मैं चार ही पेटल्स बना रहा हूँ, मैं चार पेटल्स प्ले कर रहा हूँ, मगर आप चाहो तो आप छः सात दस बारह जितना मर्जी ब्रॉड ये फ्लावर्स बना सकते हो, ये आपके ऊपर है पूरा।
और मैं इसके जितने भी बालों के, जितने भी बालों के एंड्स छूट रहे हैं, यानी कि नीचे जितने भी बालों के एंड्स छूट रहे हैं, उनके साथ भी मैं प्ले कर रहा हूँ। सो दैट क्रिएटिविटी के अंदर कुछ भी लिमिट नहीं होती है। आप देख सकते हो मैं हल्की सी पतली सी लेयर लेके छोटे छोटे से इनको मूव कर रहा हूँ, इन्हें बैंड कर रहा हूँ। अब आप यहाँ देख सकते हैं पतली पतली लेयर, ये बचे हुए बाल हैं। मैं चाहता तो इनको रैप भी कर सकता था, मैं चाहता तो इनको गायब भी कर सकता था, मगर मैंने सोचा आपको दिखाना है कि पतली सी पतली लेयर को भी अगर आप थोड़ा सा डिज़ाइन दे दो तो वो भी कितनी सुंदर लगने लगती है। तो देखो आप, मैं एक एक लेयर को भी अच्छे से प्ले कर रहा हूँ सो दैट आप भी इस तरीके से क्रिएटिविटी करो। ये मैंने ब्राइडल के टाइम पे भी किया था, ये वही टेक्निक है। तो एक एक लेयर को आपने इस तरीके से लेना है और नीचे की तरफ अच्छे से स्प्रेड करना है। साइडों से मैंने पूरा का पूरा डोनट ढक दिया था और मिडल में जो ये फ्लावर आ गया और ये जो मैंने थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी करी है, इससे पूरा का पूरा हमारा बैक तो पूरा का पूरा बैक हमारा रेडी है। अब बारी है हमारी फ्रंट की। तो फ्रंट में मैंने फिर से वही थोड़ी सी लेयर अलग कर ली है और अपना मिड का एक सेक्शन छोड़ लिया है और साइड्स को मैं एक, आप देख सकते हो मैंने बहुत पतली पतली लेयर छोड़ी है। मेरे क्लाइंट को ज़्यादा मोटी मोटी लेयर नहीं चाहिए थी तो मैंने पतली पतली लेयर छोड़ी है। आप चाहो तो मोटी भी छोड़ सकते हो और मोटी यंग लुक नहीं देती, पतली पतली लेयर ही आपको यंग लुक देती है। ये साइड्स को भी हम फटाफट से पैक करेंगे और इनमें भी हम फ्लावर की स्टार्टिंग बनाने वाले हैं, यानी कि जो हमने फ्लावर बनाया था और दोनों तरफ जो बनाए हैं वही सेम चीज़ हम यहाँ पे भी प्ले करेंगे। अच्छे से स्प्रे करके इनको लॉक करेंगे, इनमें भी हम सॉफ्ट थ्री डी देंगे और इनको फटाफट थ्री डी करके और ये जो नीचे की लेंथ है इसके अंदर हम फ्लावर प्ले करने वाले हैं, फ्लावर की जो स्टार्टिंग है। तो आप देख सकते हो कि मतलब भर भर के मैंने यहाँ पे फ्लावर और फ्लावर की स्टार्टिंग वो अच्छे से करी है सो दैट जो क्लाइंट जब मेरा फंक्शन में जाए तो लोग सिर्फ यही देखें और यही पूछें कि आपने स्टाइलिंग कहाँ से कराई है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। तो अब इसकी हम फटाफट से थोड़ी सी इंटरलॉक करके इन्हीं में से एक लेयर निकालेंगे। अब ये जो इंटरलॉकिंग है इसको हम बोलते हैं थ्री डी इंटरलॉकिंग। आप इसे हल्का स्प्रे के साथ भी लॉक कर सकते हो। देखो बालों में लाइटनेस होती है तो बाल स्प्रे से ही लॉक हो जाते हैं, उन्हें ज़रूरत नहीं होती पिन की, बट आप तब भी सेफ्टी पर्पस आप पिन का यूज़ ज़रूर करें इसी तरीके से जैसे मैंने यहाँ किया है। और इन्हीं में से एक मैंने लेयर अलग कर ली है जिसका मैं फ्लावर की स्टार्टिंग बनाने वाला हूँ। ये नीचे वाली लेयर है, इसको भी मैं फटाफट से हल्का सा एक आध लेयर छोड़ते हुए इसको मैं थ्री डी देते हुए इसमें भी मैं फटाफट से इंटरलॉकिंग कर दूंगा और इसको भी मैं कंप्लीट कर लूँगा। तो यही सेम पैटर्न मेरा आगे भी चलने वाला है, थोड़ा बहुत इंटरलॉकिंग का, ठीक है। उसके बाद अब इन्हीं में से मैं एक लेयर निकाल के फटाफट से ऊपर की तरफ एक छोटा सा फ्लावर की स्टार्टिंग आपको और बना के दिखाऊंगा, यानी कि नीचे एक फ्लावर हो गया, बीच में एक फ्लावर हो गया, मतलब आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा क्रिएटिविटी है ये। बिल्कुल मतलब ओवर कह सकते हैं, ओवर क्रिएटिव हेयर है जो क्लाइंट को बहुत अच्छा लगता है। देखो हर बार क्लाइंट कर्ल्स कराता है, कुछ भी ब्रेड्स कराता है, बट आप उसके संग कुछ ऐसा प्ले कर दो तो ये बहुत अच्छा लगता है और क्लाइंट को पसंद भी आता है। तो ये आप देख सकते हो मैंने फ्लावर की स्टार्टिंग बना दी है, बहुत छोटी सी बनाई है क्योंकि बाल मैंने बहुत ही कम बचे थे तो मैंने इसको फटाफट से बना लिया। अब बारी है हमारे फ्रंट की। फ्रंट में मैं एक लेयर छोड़ूंगा पतली सी, आप देख सकते हैं मैं कितनी पतली सी लेयर छोड़ रहा हूँ। उसके बाद इन सारे बालों को अच्छे से बैक कोमिंग करते हुए पीछे की तरफ ट्विस्ट करूँगा, यानी कि जो हमारा फ्रंट की लेयर है इसको पीछे की तरफ ले जाके ट्विस्ट करूँगा, सो दैट इसके अंदर मैं थोड़ा थ्री डी कर सकूँ, क्योंकि मैं इसमें भी थ्री डी करने वाला हूँ। मतलब टोटल आप समझ सकते हो कि मैंने थ्री डी फ्लावर पूरी क्रिएटिविटी के साथ मैंने इसको बनाया है और इसको बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश करिए। हल्का सा आप हाथों से पुश करें और यहाँ देखो मैं बड़े वाले जूड़ा पिन से लॉक कर रहा हूँ। इसे, अ, अ, होल्ड करना कहते हैं, इसे लॉक करना नहीं कहते हैं, सॉरी। तो आप इसे होल्ड कर रहे हैं और लॉक का मतलब इस पिन को दबा दोगे तो लॉक हो जाएगा, बट होल्ड से ये हो जाता है कि बाल दर्द उर्द नहीं गिरते। आप चाहो तो जितनी मर्जी क्रिएटिविटी कर सकते हो, आप देख सकते हो। अब मैं यहाँ पे एक पतली पतली लेयर निकाल के यहाँ पे मैं थ्री डी क्रिएट करने वाला हूँ। तो थ्री डी आप देख सकते हो मैं कैसे बना रहा हूँ। बहुत ही पतली पतली लेयर ले रहा हूँ, उसे स्प्रे से होल्ड करते हुए लॉक करते हुए लेके जा रहा हूँ और ध्यान रख रहा हूँ कि बाल बहुत ज़्यादा मैसी ना हो, बहुत ज़्यादा इधर उधर भागे ना, क्योंकि छोटे से छोटे बालों को भी अगर आप, अ, साथ में लेके स्टाइलिंग के अंदर ऐड ऑन करते हो तो आपके बालों में डेंस दिखता है, बालों में ज़्यादा कंट्रोल दिखता है और कनेक्टिविटी ज़्यादा आती है। तो आप देख सकते हो मैं फटाफट से सारे थ्री डी बना रहा हूँ। थ्री डी आप थोड़े से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, यानी कि ट्विस्ट जैसा है, उस ट्विस्ट को ही फॉलो करते हुए मैंने थ्री डी बनाए। आप भी इसी तरीके से बनाए, बट आपको मैंने कितने सारे फ्रंट सिखा रखे हैं, आप उनमें से भी कुछ भी फ्रंट यहाँ प्ले कर सकते हो। यानी कि स्टाइलिंग में मैंने आपको जैसे कि बताया कुछ भी कहीं पे भी प्ले किया जा सकता है, बस क्लाइंट को अच्छा लगना चाहिए और जो भी आप स्टाइलिंग कर रहे हो वो पीछे यानी फ्रंट और बैक कंपेटेबल लगने चाहिए, एक जैसे लगने चाहिए। ऐसा लगना चाहिए कि हाँ भाई एक साथ जोड़ के बनाए गए हैं, ऐसा नहीं कि कुछ भी बना दिया। तो जैसे कि सिस्टमेटिक लगना चाहिए कि देखने में हाँ सिस्टमेटिक स्टाइलिंग करी है। तो इसको भी मैं फटाफट से थ्री डी बना चुका हूँ और आप लोग देख सकते हो मैं कितना क्लोजली आपको दिखा रहा हूँ थ्री डी कैसे बनता है, स्प्रे कैसे लगाया जाता है, फिंगर्स को कितना लाइट चलाया जाता है और बालों को कितनी आराम आराम से उठाया जाता है। बिल्कुल नाइसली मैं बालों को स्ट्रेच करते हुए हल्का हल्का स्प्रे करते हुए, मैं गड्ढे नहीं कर रहा हूँ, थ्री डी को सिर्फ हल्का हल्का उठा रहा हूँ। अब यहाँ पे हम लोग इस, अ, फ्रंट को लॉक कर रहे हैं और यहाँ लॉक करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं अपनी ग्रिप टेक्निक। ये मेरी फेवरेट टेक्निक है, ये मुझे बहुत पसंद है। तो इसको मैं जल्दी से आपको करके दिखा देता हूँ। इसमें करना क्या होता है, बिल्कुल शार्प करना होता है। जैसे कि हमने फ्लावर की स्टार्टिंग के लिए बालों को शार्प किया था, बिल्कुल वैसे ही शार्प करने के बाद आप एक जूड़े पिन से, यानी कि बड़े वाले जूड़ा पिन से या यू पिन जिसे हम बोलते हैं, ऐसे ट्विस्ट करते हुए, बिल्कुल ट्विस्ट करते हुए और नीचे की तरफ रूट से बिल्कुल जुड़ते हुए बालों को लॉक करना है। ये हो गया हमारा ग्रिप रेडी। इससे हमारा पूरा फ्रंट लॉक हो गया और हमारा ये भी रेडी हो गया। पूरी स्टाइलिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट है और मैं आपको ये एक्सेसरीज लगा के दिखाता हूँ कितनी ब्यूटीफुल लग रही है।
दोस्तों आज की स्टाइलिंग भी आपको बहुत अच्छी लगी और इसमें भी आपने बहुत कुछ नया सीखा, तो कुछ भी नया सीखा तो जल्दी जल्दी इसको शेयर कर देना। और दोस्तों अगर चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैंने पूरी कोशिश करी स्टाइलिंग को आपको डिटेल में ब्रीफ करूं, होप आपको अच्छी लगी। कमेंट करके बताओ कैसी लगी स्टाइलिंग, और मैंने डिटेल में आपको इसके बारे में बता दिया है। तो चलो दोस्तों मैं चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा, तब तक अपना ध्यान रखना। Love you all, take care, और हमें इतना सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।